एक बार मेरी फ्रेंड और उसके हस्बेंड आये थे और उन्होंने ये करेले की सबजी बनाई थी वो बना रहे थे ग्रेवी वाली तो मैं देखके मैंने सुझा कौन खाएगा ग्रेवी वाली लेकिन जब खाया तो ऐसा लगा कि अरे ये सबजी तो मैं भी बनाऊंगी तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए तो मैंने ये छोटे वाले करेले लिये हैं और छोटे वाले बहुत ज्यादा कडवे रहते हैं लेकिन मेरे पास फिलाल यही रखे थे तो मैंने सुचा आज मैं भी यही करेले की सबजी बनाती तो उपर के छिलके मैंने इन्हें तो जाड़ा मोटा उन्होंने तो बहुत मोटे मोटे रखे थे मैं dice कर रही मतलब मीडियम साइज के cut कर लिया मैंने गूलकों यह देख़े आपको दिखा रही हो और यह सब करेले मैंने cut कर ल्या उन-के छिलके भी निकाल लिये हैं इक बावल में और अब मैं डाल रही हूँ करेले में दो चमच नमक और इसमें जो बाउल में छिलके निकाल रखे उसमें भी मैं डेर चमच नमक डाल दूँगी क्योंकि ये कम है छिलका तो इसमें मैं डेर चमच नमक डाला है और इने हाथ से अच्छे से मसल मसल के नमक इसमें मिक्स कर देना है चिलकों में भी और करेलों में भी ताकि इनका कड़वापन है वो अच्छे से निकल जाए इसमें से तो मसल मसल के इसे नमक को मिक्स करना है और इसे रख देना है साइड में अभी हमें एक मसाला बना लेंगे इसके लिए तो मैंने चार बड़ी कली है लहसुन की चार पांच कली ले लिए आदा इंचा दरक और चार छोटी हरी मिर्ची ले लिए है मैंने जादा नहीं लिए एक चमच सौफ, एक चमच खड़ा धना और आदी चमच मैंने इसमें जीरा डाल दिया है अभी मैंने फिर से गलती की बड़ा बाउल ले लिया है बड़ा मिक्सिक अजार लिया है तो उसे मैं छोटे में डाल रही हूँ हर बार कुछ में कुछ गलती में करती हूँ और इसमें मैं डाल रही हूँ दो सुकी लाल मिर्च तो ये सुकी लाल मिर्च भी इसमें डाल दी है और ये मसाला हम पीस लेंगे तो इसे हमें दरदरा ही पीसना है ज़्यादा बारिक नहीं करना है तो ये मसाला पीस चुका है हमारा अभी में इसमें इसे रखेंगे साइड में और जो करेले रखे हैं उन्हें बहुत अच्छे से मसल ना है ताकि जितना भी कड़वापन इन में रहे वो नमक के पानी के साथ इसके निकल जाए तो यह मैंने मसल लिया है और यह जो हमने चिलके निकालके रहे देखिए इसमें तो अलड़ी इतना पानी इसने रिलेज कर दिया है नमक के साथ तो इसे भी हमें दो लेना है एक एक बार दोनों को दो लेना है पानी से तो मैं एक एक बार पानी से धो रही हूँ ताकि जितना भी हमने नमक जादा डाला है नमक भी इसमें कम हो जाए और इसका कड़वापन जो रहेगा ना पानी के साथ वो भी निकल जाए तो इसे मसल मसल कि मैं Пानी में धो रही हूँ और अभी मैं इसे अच्छा से निचोड रही हूँ तो बहुत टाईट इसे निचोडना है पानी इसमें बिलकुल भी नहीं रहने देना है क्योंकि हम आगे इन्हें तेल में थोड़ा सा सेकेंगे इसके लिए मैं इसमें पानी नहीं रख रही हूं बिल्कुल भी टाइट निचोड लेना है तो ये रखेंगे साइड में अब ये कड़ाई रख दी उसमें मैंने एक चमच सरसो का तेल डाल रही हूं और दो चमच जो अचार के उपपर तेल रहता है ना फ्रेंड्स कोई भी स सबजी आपको टेस्टी बनानी है तो अचार का तेल जरूर उसमें मिक्स कीजेगा तो दो चोटी चमच में ने अचार का तेल डाल दिया और उसमें ये करेले डाल दिये हैं और करेल को हमें सेकना है तो ये देखिए पांच से साथ मिनट में ये करेले हमारे अच्छ से सीख चुके हैं और इनकी खुझभू भी अच्छे आने लगी है अचार का जो हमने तेल डाला है उससे इसकी खुझभू बहुत अच्छी आती है और टेस्ट तो इसका चार गुना बढ़ जाता है तो यह रख दिया है वो थोड़ा सा तेल और था उसमें जो हमने चिलके निकाल र बारी कटी हुई मैंने प्याज डाल दिया है इसमें मैं राई यूज नहीं कर रही हूँ तो यह मैंने डाल दिया और प्याज को भून लिया है अच्छे से अभी जो हमने मसाला बना के रखा था ना मिक्सी के जार में वो डाल दिया है थोड़ी सी हल्दी पाउडर दनिया आप्यार दिया है और यह मिर्ची डाल रही मिर्ची पाउडर तो तीखा आप आपके टेस्ट के अपोर्डि năm कम ज़्यादा कर सकते हैं करेला है थोड़ाओर रहा"? तो आप ठीखा भी कर सकते हैं या इसे आगे जो मैं बना हूँगी वैसे भी बना सकते है एक बार ज़रू भी नहीं कर रही हूं कि मैं और मेरा बेटा ही है तो हम दोनों कोई खाना है ज्यादा ग्रेवी हो जाएगी तो फिर ज्यादा सबजी बन जाएगी अब मैंने इसमें डाल दिये थोड़ो सा गरम मसाला तो यह जरूर डालिएगा बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता इसमें औ इसमें मैंने डाल दिये हैं और अब मैं डाल रही हूं इसमें लास्ट में करे ले जो कट करके वह हमने सेक्के रखे थे वो इसमें डाल देना है लास्ट में और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देना है और इसे तीन से चार मिनट इसके साथ ही ग्रेवी के साथ तो यह देखि और लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूं आदे निम्बू का रस तो ये जो हमारी सबजी बनी है ना बहुत बहुत टेस्टी बनी है खटी मिठी तीकी करे लेकि सबजी तो ओड़ी सी कड़वी जादा कड़वी नहीं तो आप जरूर ट्राइ कीजेगा और ये रेसेपी आप कैसी लगी अगर अच्छी लगी है पसंद आई है मेरी मेनत और ये सबजी रेसेपी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेर कीजे चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा बेल आइकन को दबाना बिलकुल मत भूलिएगा ताकि ऐसी नही नही रेस अपी के साथ तब तक के लिए टेक केर एंड बाई